अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे JKBOPEE BSc nursing paramedical और टेक्नोलॉजी कोर्सेज की काउंसलिंग के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा काउंसलिंग आपकी कैसे होगी, किस तरह से आपको कॉलेजेस सेलेक्ट करने पड़ेंगे, किस तरह से आपको फ़ी और कितनी फ़ी पे करनी पड़ेगी, कॉलेजेस आपको किस तरह से अलॉट किए जाएंगे, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में समझाऊंगा। वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे BOPEE BSc nursing, BSc paramedical और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज की काउंसलिंग के बारे में। तो देखिए आप सभी को पता है कि ऑलरेडी बोपी ने जो है वो रिजल्ट आपका डिक्लेयर कर दिया है। आप सभी लोगों ने अपनी रैंक और अपने मार्क्स यहाँ पे चेक किए होंगे। अब यहाँ पे जो आपकी काउंसलिंग है वो यहाँ पे आपकी जल्दी ही स्टार्ट हो जाएगी। अब तीनों कोर्सेज जो हमारे हैं, बीएससी नर्सिंग है, चाहे बीएससी पैरामेडिकल हो, चाहे बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज हो, तीनों कोर्सेज की एक ही काउंसलिंग होती है। ऐसा नहीं कि अलग अलग काउंसलिंग होगी, नहीं, काउंसलिंग तीनों की एक ही काउंसलिंग यहाँ पे होती है, ठीक है। एक ही काउंसलिंग में आपको जब वो तीनों कोर्सेज की काउंसलिंग एक ही बार यहाँ पे होती है। अब यहाँ पे आठ, दस या पंद्रह दिनों के अंदर अंदर JKBOPEE जो है आपकी काउंसलिंग की नोटिफिकेशन जारी कर देगी। तो जब काउंसलिंग की नोटिफिकेशन आ जाएगी तो उसमें आपका मेंशनड होगा कि किस रैंक तक के कैंडिडेट को वहाँ पे जाना है। अब देखिए काउंसलिंग में भी यहाँ पे दो टाइप की काउंसलिंग आपकी होती है, ये होती है या आपकी ऑनलाइन काउंसलिंग हो सकती है या आपकी ऑफलाइन काउंसलिंग हो सकती है। वैसे पहले राउंड इन्होंने लास्ट ईयर ऑनलाइन करा था, देन दूसरा राउंड इन्होंने फिर लास्ट ईयर ऑफलाइन करा था। अब इस बार का देखा जाएगा जब नोटिफिकेशन आ जाएगी उसमें पता चलेगा कि काउंसलिंग हमारी ऑनलाइन होगी या काउंसलिंग हमारी ऑफलाइन होगी। पहले हम बात करेंगे मतलब अगर आपकी काउंसलिंग ऑनलाइन होगी तो उसका प्रोसीजर क्या रहेगा, ठीक। वैसे तो ऑनलाइन ही अगर हो जाती है तो वो स्टूडेंट्स के लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि स्टूडेंट्स का वहाँ पे फिर भटकना, इधर उधर जाना, वो भी काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है। तो ऑनलाइन अगर काउंसलिंग आपकी होती है तो वो स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा रहेगा। तो पहले हम ऑनलाइन काउंसलिंग का प्रोसीजर समझ लेते हैं, उसके बाद हम ऑफलाइन काउंसलिंग का प्रोसीजर यहाँ पे समझ लेते हैं। तो देखिए ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए क्या होगा कि अभी दस पंद्रह दिनों में नोटिफिकेशन आ जाएगी, उसमें मेंशन होगा कि किस रैंक से लेकर किस रैंक तक के कैंडिडेट को जो है वो पहले राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है, ठीक। अगर ऑनलाइन काउंसलिंग होगी उसमें आपको डे वाइज यहाँ पे बुलाया नहीं जाएगा, उसमें डायरेक्टली आपको बोला जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर उन्होंने बोला साढ़े आठ हज़ार रैंक तक के कैंडिडेट्स को पहले राउंड में काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है, तो उसके लिए आपको टाइम दिया जाएगा दस या पंद्रह दिनों का टाइम। आपको क्या काम करना पड़ेगा, लिंक जो है वो बोपी की वेबसाइट पे एक्टिवेट हो जाती है काउंसलिंग के लिए, आपको वहाँ पे जाना पड़ेगा। ऑनलाइन ही आपको होगी, घर में बैठ के करनी है आपको, आपको इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। आप वेबसाइट पर चले गए, वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन पहले करनी पड़ेगी। रजिस्ट्रेशन में आपको अपना बोपी का रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के, ईमेल आईडी डाल के आपको ओटीपी आ जाएगी, वो डाल के आपका एक लॉगिन पासवर्ड, एक आईडी जनरेट हो जाएगी। उसके बाद वो आपको वहीं पे लॉगिन का भी ऑप्शन होता है, वो आईडी और पासवर्ड जो आपको मेल में आया होगा वो आपको वहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको वहाँ पे को, को मतलब कॉलेजेस की लिस्ट एक आ जाएगी, ठीक, कॉलेज की लिस्ट एक आ जाएगी जिस हिसाब से आपने फॉर्म फिलअप करते समय कोर्सेज सेलेक्ट किए हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने उस टाइम बीएससी नर्सिंग ही सिलेक्ट कर रखा है तो जब काउंसलिंग का पेज आपको ओपन होगा उसमें सिर्फ आपको बीएससी नर्सिंग के ही कॉलेजेस वहाँ पे होंगे, ठीक। अगर उस टाइम आपने पैरामेडिकल या टेक्नोलॉजी भी रखा है तो सबका वहाँ पे आ जाएगा। यानी कि ओवरऑल जो जो उसने वहाँ पे आपको फॉर्म फिलअप करते समय आपने रखा था BSc nursing, BSc paramedical, BSc technology थे, तीन ऑप्शंस थे। अगर आप तीनों ने रखे हैं तो तीनों कॉलेज, तीनों टाइप्स के कॉलेजेस वहाँ, तीनों कोर्सेज के कॉलेजेस वहाँ पे आ जाएंगे। तो आपको सिंपली क्या काम कर लेना है, जिस जिस कॉलेज में आपको जाने का इंटरेस्ट है वो कॉलेज आपको वन बाय वन करके सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक। उधर ही आपको उसका जो है ऐड कॉलेज का एक ऑप्शन होता है, आपने वहाँ पर क्लिक किया, ऐड कॉलेज किया, उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। ऑनलाइन काउंसलिंग में कोई भी लिमिट आपके कॉलेजेस की नहीं होती है, आप जितनी मर्जी है उतनी आप वहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो कॉलेजेस की लिस्ट जब आपने वहाँ पे सबमिट करी, उसके बाद आपको फाइनल सबमिट अपना फॉर्म करना पड़ेगा। फाइनल सबमिट करती जो आपने प्रेफरेंसेस रखी होंगी उसका आपको पीडीएफ वहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, वो आपने डाउनलोड किया। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे आपको अपनी फ़ी पे करनी पड़ेगी, ठीक। फ़ी भी आपको ऑनलाइन ही पे करनी पड़ेगी, credit, debit card, net banking या वॉलेट वगैरह के जरिए पे करनी पड़ेगी। तो उसके बाद आपको वहीं पर प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको एटीएम कार्ड या जो भी कार्ड आपका होगा उसकी डिटेल्स वहाँ पे डालनी पड़ेगी, यूपीआई के जरिए भी आप कर सकते हैं। तो डिटेल्स डाल के ही एक हज़ार रुपये आपके अकाउंट से वहाँ पे डेबिट हो जाएंगे और वन थाउजेंड रुपीज़ जो आपको फ़ी पे करनी पड़ेगी वो आपको वहीं से करनी पड़ेगी। तो फ़ी का आपको फिर जो वो प्रिंट आउट या जिसका हम हार्ड कॉपी कहते हैं वो आपको मिल जाएगी, वो आपको अपने पास रख लेनी है, ठीक। इसी तरह से आपकी ऑनलाइन का काउंसलिंग होता है प्रोसीजर। जस्ट दो या एक या दो घंटे के अंदर आप अपनी काउंसलिंग को यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। हो गया आपका ऑनलाइन काउंसलिंग का यहाँ पे प्रोसीजर। उसके बाद फिर बोपी जो है वो उसको एनालिसिस करेगी, रैंक लिस्ट तैयार कर देगी, देन आफ्टर दैट आपकी सिलेक्शन लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। तो फिर आपको कॉलेज में एडमिशन वगैरह यहाँ पे करना पड़ेगा। तो ऑनलाइन काउंसलिंग में आपको तभी बोल रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा ईजी है, स्टूडेंट्स के लिए बेनिफिशियल रहेगा। एक तो इसमें ज़्यादा टाइम भी आपका नहीं जाता है और दूसरा आपको फिर वहाँ पे बोपी ऑफिस भी भटकने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो लद्दाख के स्टूडेंट्स हैं उनको आना पड़ता है जम्मू या श्रीनगर आना पड़ता है, या उसी तरह से राजौरी रियासी के जो स्टूडेंट्स हैं उनको फिर जम्मू आना पड़ता है काउंसलिंग के लिए, तो काफ़ी ज़्यादा दूर होता है स्टूडेंट्स को। तो उस वजह से आपकी ऑनलाइन काउंसलिंग जो होती है वो काफ़ी बेनिफिशियल रहती है और काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपकी रहती है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे ऑफलाइन काउंसलिंग का। अगर इनकेस बोपी ने ऑफलाइन काउंसलिंग करी तो उसके लिए क्या प्रोसीजर रहेगा। देखिए ऑफलाइन काउंसलिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होती है। तो ऑफलाइन काउंसलिंग का जो प्रोसीजर क्या होगा कि अभी आठ दस दिनों में आपकी नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो नोटिफिकेशन आने के बाद बोपी बोलेगी कि किस रैंक से लेके किस रैंक तक के कैंडिडेट को काउंसलिंग में बुलाया जाएगा। अगर ऑफलाइन काउंसलिंग हुई तो ज़्यादा से ज़्यादा पहले राउंड में वो छः हज़ार रैंक तक के कैंडिडेट्स को वहाँ पे बुला सकते हैं या सात हज़ार रैंक तक के कैंडिडेट्स को वो काउंसलिंग के लिए बुला सकते हैं, ठीक। उन्होंने फॉर एग्जाम्पल बोला सेवन थाउजेंड रैंक तक के कैंडिडेट वो जो है वो पहले राउंड में पार्टिसिपेट करेंगे या एट थाउजेंड तक के कैंडिडेट पहले राउंड में पार्टिसिपेट करेंगे। उसके बाद वहाँ पर नीचे दस दिनों का शेड्यूल दिया होगा, फॉर एग्जाम्पल एक अगस्त, दो अगस्त, तीन अगस्त, चार और पाँच तारीख तक, ठीक, इस तरह से दस तारीख तक। तो एक तारीख को यहाँ यहाँ पे वो बोलेंगे रैंक वन से लेके रैंक सिक्स हंड्रेड तक के कैंडिडेट आ जाएंगे। दो तारीख को यहाँ पे बोलेंगे सिक्स हंड्रेड वन से लेके ट्वेल्व हंड्रेड तक के कैंडिडेट आ जाएंगे रैंक वाइज, ठीक। इसी तरह से आपको यहाँ पे अपना चेक कर लेना कि मेरी रैंक जो है वो क्या आ जाती है और मुझे कौन सा दिन यहाँ पे उन्होंने दिया है, ठीक। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको तीन तारीख या चार तारीख का वहाँ पे आ जाता है तो आपको क्या काम करना पड़ेगा, उस डेट को आपको बोपी ऑफिस चले जाना, ठीक। आप बोपी ऑफिस श्रीनगर चले जाएँ या बोपी ऑफिस आपको जम्मू जाना पड़ेगा, जहाँ आपकी मर्जी आप वहाँ पर जा सकते हैं। वहाँ पर जाने के बाद आपको क्या काम करना पड़ेगा, वहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म दिया जाएगा जिसको हम काउंसलिंग का फॉर्म कहते हैं। वो मैं यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ।
काउंसलिंग का फॉर्म जो आपका होता है वो मैं यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। काउंसलिंग का फॉर्म, ये वाला फॉर्म, ठीक, ये वाला फॉर्म आपको वहाँ पे दिया जाएगा इस तरीके का। इसमें दस पंद्रह प्रेफरेंसेस के लिए आपको यहाँ पे दिखा मतलब लिखा होगा। तो वैसे दस प्रेफरेंसेस होती हैं बीएससी नर्सिंग में। इसमें आपको क्या काम करना पड़ेगा, आप वहाँ पे बोपी ऑफिस चले गए, वहाँ पे आपकी अटेंडेंस हो जाएगी सबसे पहले। उसके बाद आपको वहाँ पे वन थाउजेंड रुपये जो वो फ़ी पे करनी पड़ेगी। पीओएस मशीन वहीं पे लगी होती है, वन थाउजेंड आपने फ़ी वहाँ पे पे करी, अपने डॉक्यूमेंट्स भी अपने वहाँ पे ले जाने होते हैं साथ। तो उसके बाद आपके वहाँ पे चेक होकर आपको ये वाला एप्लीकेशन काउंसलिंग का फॉर्म वहाँ पे दिया जाएगा। इसको आपको फिलअप करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे पहले आपको रोल नंबर डालना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे अपना नाम आपने डालना पड़ेगा, कैटेगरी कौन सी है वो डालनी पड़ेगी, मार्क्स कितने हैं, रैंक कितनी है आपकी, उसके बाद अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे आपने डाल दिया, ठीक, ये सब आपने फिल कर दिया। उसके बाद नीचे यहाँ पे आपको कॉलेजेस अपने सेलेक्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। इसमें यूजुअली बीएससी नर्सिंग में दस कॉलेजेस आप सेलेक्ट कर सकते हैं, दस पंद्रह जितने भी होंगे, ज़्यादा नहीं होते, दस पंद्रह बीस के आसपास ही होंगे, तो वैसे दस ही होते हैं यहाँ पे। तो इसमें अपने कॉलेजेस अपने सेलेक्ट करने, जैसे फॉर एग्जाम्पल पहले प्रेफरेंस में मैं रखता हूँ BSc nursing in BSc nursing in GMC Srinagar, ठीक, इस तरह से आपने यहाँ पे रख लिया BSc nursing in GMC Srinagar, या बीएससी पैरामेडिकल में कौन सा, जैसे BSc operation theatre in GMC Srinagar, या इसी तरह से जो जो कोर्स आपने रखना होगा वो आपने इन बॉक्सेस में यहाँ पे फिलअप करने पड़ेंगे, जितने भी होंगे वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने पड़ेंगे। उसके बाद नीचे आके आपको कुछ डिक्लेरेशन वगैरह भी यहाँ पे डालनी पड़ेगी, अपना नाम वगैरह डिक्लेरेशन डाल के। तो उसके बाद आपको क्या होगा कि आपके रैंक वाइज आपको वहाँ पे बुलाया जाएगा काउंसलिंग के लिए, मतलब अंदर आपको बुलाया जाएगा काउंसलिंग के लिए, तो वहाँ पे आपको ये फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा। उसके बाद देखा जाएगा जो आपने आठ या दस प्रेफरेंसेस रखी होंगी, इसमें किस वाले कॉलेज के कट ऑफ में आप आ जाते हो वो आपको अलॉट किया जाएगा। ऑफलाइन काउंसलिंग में आपको उसी टाइम पता चल जाता है कौन सा कॉलेज मुझे मिल सकता है। तो वहीं पर अगर आप किसी कॉलेज के कट ऑफ में ना भी आ जाते हो तो आपको वहीं से बोलेंगे कि आप ये वाला कॉलेज वहाँ पर रख लो, मे बी इसके कट ऑफ में आप आ जाओगे। <clears throat> उसके बाद आपने फॉर्म अपना सबमिट कर कर दिया वहाँ पे, तो 10-15 दिन के अंदर अंदर जो वो बोपी आपकी फिर सिलेक्शन लिस्ट जारी कर देती है। सिलेक्शन लिस्ट में आपको कॉलेजेस मिले मिले होते हैं, कोर्सेज मिले होते हैं, तो उसके बाद आपने अपने कॉलेज अब में एडमिशन वगैरह करना पड़ेगा। उसके बाद फिर अगर अपना कॉलेज आपको पसंद नहीं है तो आपको अपग्रेडेशन के लिए भी जाना पड़ेगा, तो उसके लिए हम सेपरेट वीडियो कभी अपग्रेडेशन पे डालेंगे, तो वो आपको फिलहाल हम उसमें समझा देंगे। फिलहाल जो आपका काउंसलिंग का प्रोसीजर था वो मैंने आपको मेरे ख्याल से पूरा समझाने की पूरी की पूरी कोशिश की। बाकी अगर आपको कोई डाउट कोई कन्फ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। किसी और टॉपिक पर अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उस पर भी डिटेल वीडियो डालने की कोशिश करूँगा।